तो ये देख रहे हैं आप कितने प्यारे और सुंदर हमारे biscuits ये लग रहे हैं और जितने प्यारे ये biscuit लग रहे हैं देखने में, उससे दस गुना बेहतर टेस्टी ये biscuits हैं। तो ये biscuits आपको कैसे बनाने हैं कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स लेने हैं, कौन से मेथड से आपको इसे बनाना है। तो hello and welcome to my YouTube channel Rajeshbakerycafe. चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं आज के हमारे fruit Peenut Biscuit, जो कि आपको खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाले हैं। तो हमें आज के अपने जो है पीनट fruit biscuit बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे बटर, और यहाँ पर बटर आप जो है अनसोल्टेड वाला भी ले सकते हो और सॉल्टेड वाला भी ले सकते हो। मैं यहाँ पर unsalted Butter का यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप सॉल्टेड वाला बटर लोगे तो और भी ज़्यादा आपके cookies का जो है टेस्ट जो बेहतर हो जाएगा। तो ये भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, बट मैं कहूँगा अगर आप जो है सॉल्टेड बटर खाना पसंद करते हो तो आप वो यूज़ करना। और मैं यहाँ पर अनसॉल्टेड यूज़ कर रहा हूँ। और ये आपको लेना है वन बाई थ्री cup. और अगर आपको मैं वजन के हिसाब से बताऊँ तो ये 90 ग्राम हो जाएगा, यानी कि 90 ग्राम आपको जो है बटर लेना है, सॉल्टेड या फिर अनसॉल्टेड। Sugar Powder आपको लेना है वन बाई थ्री cup और ये हो जाएगी 50 ग्राम शुगर। और उसके बाद हम इसमें दो Tebelspoon और डाल देंगे, यानी कि टोटल जो Sugar Powder हमें इसमें डालना है वो डालना है 70 ग्राम, यानी कि 70 ग्राम। उसके बाद हमें जो है इसे मिक्स करके सॉफ्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Sugar Powder और बटर को मैंने जो है अच्छी तरीके से मेल्ट करके यानी कि सॉफ्ट कर लिया है। तो इस तरीके से मेल्ट करने के बाद आपको इसमें डालना है Milk Powder, और यहाँ पर जो Milk Powder आपको डालना है वो डालना है वन Tebelspoon यानी कि दस ग्राम। और उसके बाद आपको इसमें डालना है one Tebelspoon Custard Powder यानी कि आठ से नौ ग्राम आपको जो है इसमें Custard Powder डाल देना है। अगर आप दस ग्राम डालोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप नहीं डालना चाहते हो तो आप इसे स्किप कर सकते हो। और उसके बाद हमें इसमें डालना है वन टीस्पून Baking Powder, और उसके बाद इसमें baking soda आपको डालना है वन बाई फोर्थ टी स्पून। उसके बाद हम जो है ये सारे इंग्रेडिएंट्स को इसमें हम मिक्स कर लेंगे, और मिक्स करते हुए लगभग हमें इसे 40 से 50 सेकंड तक इसकी हमें जो है इस तरीके से फटाई करनी है मिक्स करते हुए। जब ये मिक्स हो जाएगा फिर भी हमें इसकी जो है फटाई इस तरीके से करती रहनी है। तो हमने यहाँ पर लगभग इसे 50 सेकंड तक यानी कि एक मिनट तक मैंने इसे पूरा मिक्स किया, और अभी जो हमारा बैटर है वो एकदम बढ़िया जो है फ्लफी हो चुका है। तो मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे वन Tebelspoon पानी। तो इसमें आपको वन Tebelspoon पानी डालना है। वैसे अगर आप इसमें milk डालना चाहते हो तो आप milk भी डाल सकते हो, दूध। उसके बाद हम इस पानी को इसमें अच्छे तरीके से जो है मिक्स करेंगे। और मैं आपको बता दूं अभी जो है ठंडी का मौसम स्टार्ट हो गया, तो आपने जो है इसमें चिल्ड पानी का यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल पानी आपको इसमें डालना है।
तो मैंने पानी को जो है एकदम अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया और अभी आप जो है हमारे बैटर की जो कंसिस्टेंसी वो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम फ्लफ़ी बन चुका है। तो इस तरीके से आपको बैटर को एकदम फ्लफ़ी बना लेना है। उसके बाद जो है हम इसमें मैदा वगैरह डालेंगे। मैंने यहाँ पर जो है वनीला एसेंस का यूज़ नहीं किया है। अगर आप वनीला एसेंस डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। थोड़ा सा आप इलायची का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे जो है मैदा। तो मैदा यहाँ पर आपको डालना है वन कप। मैंने इसे इस तरीके से हिलाकर भरा है तो इस करके इसके अंदर जो है 140 ग्राम मैदा आ गया, यानी कि 140 ग्राम। तो वन कप मैदा आपको लेना है 140 ग्राम। और उसके बाद इसके साथ में हमें मैदा और डालना है, वो डालना है दो टेबल स्पून और सॉरी एक टेबल स्पून ही आपको मैदा डालना है इसमें। और उसके बाद आपको इसमें डालना है one table spoon corn starch, यानी कि एक टेबल स्पून आपको मैदा डालना है और एक टेबल स्पून Cornstarch. और उसके बाद पहले मैंने इसमें डाला था वन कप मैदा और उसमें मैदा था 140 ग्राम और उसके बाद वन टेबल स्पून डाला तो उसमें था 10 ग्राम, यानी कि टोटल 150 ग्राम आपको मैदा डालना है और 10 ग्राम Cornstarch, यानी कि एक टेबल स्पून। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने डो को जो है मिक्स करेंगे हम। मैं अपने डो को जो है हाथों से मिक्स कर लेता हूँ क्योंकि हाथों से जो है डो को मिक्स करने में आसानी होती है और हम परफेक्ट अच्छी तरीके से डो को मिक्स भी कर लेते हैं, तो इसलिए मैं जो है हाथों से मिक्स कर लेता हूँ इसे। तो हमने अपने डो की जो है मिक्सिंग कर ली है। तो अब हम अपने डो को जो है लगभग 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। जब ये अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा, इसकी कंसिस्टेंसी सेट हो जाएगी, फिर हम जो है इसे biscuit बनाएंगे। तो मैं इसे रख देता हूँ फ्रिज में। तो हमने यहाँ पर अपने डो को फ्रिज से बाहर निकाल लिया। मैंने इसे लगभग 25 मिनट तक फ्रिज में रखा था और हमारा डो जो है वो एकदम सेट हो चुका है biscuit बनाने के लिए। तो अब मैं जो है हल्का सा इसे मिक्स करके और डो को बाहर निकाल लूँगा। मैं कहता हूँ अगर आपके पास फ्रिज नहीं है और आप इसे बिना फ्रिज के बनाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, मैंने जो इसमें पानी डाला था, यानी कि जो भी आपको milk या पानी डालने को बोला था वन टेबल स्पून, वो आपको नहीं डालना है। फिर आपको इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके डो की जो कंसिस्टेंसी है वो परफेक्ट हो जाएगी। तो अब हम क्या करें, अपने बोल को हम साइड में रखेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, अपने डो को हम इस तरीके से साइड में रख लेंगे। उसके बाद हमें जो है मैदे को डस्ट करना है टेबल के ऊपर इस तरीके से। मैदे को आपको अच्छे से डस्ट कर देना है ताकि आपका जो डो है वो चिपके ना। उसके बाद पहले तो हम हाथों से जो है हल्का हल्का डो को फैला लेंगे इस तरीके से। उसके बाद हमें डो को जो है रख देना है जहाँ पर हमने मैदे को डस्ट किया वहाँ पर इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको जो है डो को फैला देना है और डो को फैलाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मैंने जो है tutti frutti ली है रेड वाली। इस tutti frutti को आपको जो है इस तरीके से डो के ऊपर डाल देना है।
इस तरीके से आपको tutti frutti को डालने के बाद यहाँ पर मैंने जो है मूंगफली ली है, ये आपको लेना है kacchi peenut लेना है, kacchi peenut आपको लेना है। और उसके बाद इसे हमने जो है बारीक बारीक कट कर लिया है और उसके बाद हम जो है इसको, इसके ऊपर डालने वाले हैं biscuit के ऊपर इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको जो है मूंगफली भी डाल देनी है ऊपर से पीनट को। उसके बाद हम जो है इसकी बेलाई करेंगे। मैंने पहले इसके ऊपर इसलिए डाल दिया है क्योंकि जब हम इसकी बेलाई करेंगे तो जो भी हमने इस, इसमें जो है इंग्रेडिएंट्स डाले हैं यानी कि चेरी वगैरह, पीनट वगैरह, वो बेलाई करते हुए इसमें अच्छी तरीके से सेट हो जाएंगे। तो इसलिए आपको जो है पहले डाल देना है। तो यहाँ पर हमने अपने डो की जो है बेलाई कर ली एकदम परफेक्ट। तो अब हम जो है अपने biscuit जो है कट करेंगे। तो biscuit कट करने के लिए मैंने यहाँ पर जो है चाकू ले लिया है और इससे हम पहले जो है साइड निकालेंगे अपने डो की इस तरीके से। और उसके बाद हम जो है cookies हमें जो कट करने हैं वो एकदम परफेक्ट एक साइज के आपको कट करने हैं इस तरीके से। उसके बाद अब हम जो है इसे इस तरीके से इधर से कट कर लेंगे हम। तो ये देखिए मैंने अपने सारे biscuits जो है वो कट कर लिए हैं एकदम अच्छी तरीके से। तो अब हमें अपने सारे biscuits को जो है ओवन की ट्रे में रखना है। तो यहाँ पर मैंने ओवन की ट्रे ले ली है, इसमें मैंने बटर पेपर भी लगा लिया है। तो इस biscuit को हम कैसे उठाएंगे, यहाँ पर biscuit को उठाने के लिए आपको जो है एक चाकू में जो है थोड़ा सा मैदा जो है लगा लेना है आपको इस तरीके से। और उसके बाद हम इस तरीके से biscuit को उठाएंगे और उसके बाद हमें जो है इसे आराम से जो है इस तरीके से ट्रे में रख देना है। तो इसी तरीके से हम सारे biscuit फटाफट जो है हम उठा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे biscuit जो है ओवन के ट्रे में रख लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे डाल देंगे ओवन में बेक होने के लिए। तो इसे आपको बेक करना है 180 डिग्री पर, यानी कि 180 डिग्री पर। तो मैंने अपने ओवन को पहले ही प्रीहीट कर लिया था, तो अब मैं इसे डाल दूंगा फटाफट बेक होने के लिए ओवन में। तो हमने यहाँ पर अपने biscuits डाल दिए हैं ओवन में बेक होने के लिए। तो इसमें मैं टाइम लगा दूंगा 20 मिनट का। और राडें आपको हमेशा दोनों ही ऑन करके रखना है। और मैं इसे बेक कर रहा हूँ 180 डिग्री पर। तो अब हम अपने biscuit को बेक होने देते हैं, देखते हैं कितना समय लगता है। तो हमारे जो biscuits हैं वो बेक हो चुके हैं और हमारे biscuit को बेक होने में समय लगा 25 मिनट। तो मैं जो है biscuit को बाहर निकाल लेता हूँ। तो हमारे जो biscuits हैं वो बेक होकर निकल चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारे जो biscuits हैं वो कितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं देखने में, और ये खाने में इससे 10 गुना ज़्यादा आपको अच्छे लगने वाले हैं। ये देख लीजिए, इतने सारे मैंने biscuit यहाँ पर बनाए हुए हैं। कितने पीस बने हुए हैं, चार पंचे बीस, यानी 20 पीस मैंने biscuits बनाए हुए हैं। तो ये biscuit आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो मैं आपको एक पीस जो है तोड़कर दिखा देता हूँ।
ये देखिए हमारे biscuit जो है कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं, तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा आपको सॉफ्ट और टेस्टी और क्रिस्पी लगने वाले हमारे जो biscuits हैं, तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना।